तो क्या हो जाता है कि जैसे कि हम लोगों को पता है, जैसे कि आइंस्टाइन जी ने भी बताया था कि आपका भौतिक और जो ऊर्जा होते हैं उसमें कोई अंतर नहीं है, ठीक है। बहुत सारे लोग, मुझे नहीं पता कि जितने भी लोग वीडियो वगैरह देख रहे होंगे, उन लोगों ने फिजिक्स पढ़ा है या नहीं, उनको फिजिक्स इंटरेस्टेड है या नहीं, उसमें डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करके एक नाम है, आपने भी पढ़ा होगा।
बात है।
तो उसमें क्या हो जाता है कि आपको पता चल जाता है कि जो इलेक्ट्रॉन और रहता है या फिर फोटोन रहता है, वो वेव की तरीके से भी एक तरीके से बर्ताव कर सकता है, या फिर एक तरीके से मास की तरीके से भी बर्ताव कर सकते हैं, एक पदार्थ की तरीके से भी, मटेरियलिस्टिक तरीके से भी, एक तरीके से एनर्जी के तरीके से भी, ठीक है।
जी। हम्म।
तो ये ऐसा नहीं कि कभी ये एनर्जी बनता है, कभी ये मास बनता है, ऐसा नहीं है। दोनों एक ही तरीके टाइम पे दोनों एक ही साथ में रहता है। इसके अर्थ से क्या बोल सकते हैं, जैसे कि जो हम लोग देख रहे हैं ये भौतिकता बात हो गया, एक तरीके से बोलने की तरीका है, मगर ये सबको क्या संभव बना रहा है, ठीक है, इसके नीचे का जो क्या है, ठीक है, तो उसको हम लोग एक तरीके से एक तरीके का ऊर्जा मान सकते हैं, ठीक है, उससे भी अंदर है मगर एक तरीके से ऊर्जा मान सकते हैं, क्योंकि बिना ऊर्जा के तो कुछ भी संभव नहीं है। सबसे आसान सा एग्जाम्पल हम लोग दे सके, Sadhguru भी वही उदाहरण देते हैं, जैसे कि आपके पास स्मार्टफोन हो गया, ठीक है, स्मार्टफोन हो गया, स्मार्टफोन जो होता है वो भौतिक शरीर है, ठीक है, और जिसमें हम लोग ऐप वगैरह चलाते हैं, ठीक है, Sadhguru App हो गया, ईशा चैंट ऐप वगैरह हो गया, वो क्या हो गया, वो सॉफ्टवेयर हो गया, वो हो गया माइंड हो गया, <laughs> ठीक है।
सॉफ्टवेयर।
तो मगर क्या ये मोबाइल अपने आप चलेगी, ये सॉफ्टवेयर अपने आप चलेगी? नहीं, उसके लिए क्या चाहिए होता है, उसके लिए एक ऊर्जा चाहिए होती है, पावर सोर्स चाहिए होता है, बैटरी चाहिए होता है, चार्जिंग पॉइंट चाहिए होता है, तो उसको ऊर्जा बोलते हैं।
ऊर्जा।
तो हमारे शरीर में भी एक तरीके से ऊर्जा प्रभावित हो रही होती है, हर तरीके की ऊर्जा है इसमें, ठीक है। अगर फिजिक्स के तरीके से देखेंगे तो वो सिर्फ एक लेवल तक ही जाएगी, जैसे कि जैसे कि आपका तापक्रम का ऊर्जा, जैसे हीट एनर्जी बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, वो हर तरीके की ऊर्जा की बात करते हैं जो आप माप सकते हैं, ठीक है, मापन में आते हैं। मगर उससे भी आगे का ऊर्जा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्राणा बोलते हैं, ठीक है, जो प्राणा जो बहते हैं शरीर में, जिसको नाड़ियाँ बोलते हैं, जो प्राणमय कोश में बहते हैं, उसको बोलते हैं ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है। अ, मगर उसके वो, वो बहुत ही ज़्यादा टॉपिक हो जाएगा, उसके बारे में हमने पहले भी बात की थी। ऊर्जा को अलग-अलग तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। अ, अगर आपको सिर्फ जिस जीवन में आप जी रहे हैं, अगर आपको ये जीवन अच्छा लग रहा है, अ, अगर आपको इसमें कोई तब्दीलियत नहीं करना चाहते तो आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं और वो आपके प्रारब्ध के हिसाब से वो अपने आप चलता चला जाएगा, ठीक है? आपका ऊर्जा उसी हिसाब से चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मगर आपका आपको जैसे कि पता चल गया आपको आध्यात्मिकता तरीके से जाना है, तो अ, आपको एक ऊर्जाओं में आपको कोई तब्दीली या फिर उस ऊर्जा को अ, एक तरीके की तीव्रता में ले जाने की कोशिश अ, करने की कोशिश होती है, उसी में हम लोग क्रिया वगैरह करते हैं और शक्ति चालना क्रिया वगैरह और जितने भी साधनाएँ वगैरह करती है, उसका मकसद ही वही है कि अ, जो ऊर्जा की वजह से हम अ, अलग-अलग जैसे कि अ, आयाम वगैरह को एक तरीके से अ, ग्रहण कर सकें या और दूसरी चीज़ ये है कि एक तरीके की स्पष्टता को अ, प्राप्त कर सकें, क्लैरिटी को प्राप्त कर सकें कि मैं कौन हूँ? हम लोग घूम के वहीं पे आ तो Sadhguru जी एक उदाहरण देते हैं।
<laughs>
<chuckles> तो उसमें क्या बोलते हैं कि जैसे अंधेरा-सा कमरा है और आपके पास ला कुछ भी नहीं है, तो क्या होगा? सब कुछ अंधेरा है, ठीक है? आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा कि इसके अंदर क्या है, ठीक है? मगर मान लीजिए कि आपने थोड़ा-सा ऊर्जा दे दी और एक बल्ब को जलाने की कोशिश की, तो आपको धीमा-धीमा थोड़ा कुछ दिखने को मिल गया, ठीक है? मगर स्पष्टता अभी भी नहीं है, मगर उसमें इतना सारा ऊर्जा डाल दिया कि वो जो अ, बल्ब है, वो पूरे तरीके से अ, उजाला हो गया, ठीक है? तो उसकी वजह से क्या हो जाएगी आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्या है, कैसा है, कुछ है। तो ऊर्जा ही सबसे अ, एक तरीके से प्रभावकारी तरीका है 21वीं सदी में, क्योंकि लोगों के पास अ, ध्यान करने के लिए ज़्यादा समय नहीं रहता अ, सब कुछ अ, को व्यवस्थित करने की ज़रूरत होती है। इसकी वजह से सबसे अच्छा रहता है कि आप क्रिया वगैरह करें, जिसकी वजह से आप अपने ऊर्जाओं को रूपांतरित करके आप एक तरह की स्पष्टता में पहुँच जा सकते हैं, जहाँ से आपको पता चल जाएगा कि अ, ये सब क्या हो रहा है और मैं कौन हूँ? तो अ, ये संभावनाएँ आपको isha से अ, शत प्रतिशत अ, प्राप्त हो जाएगी।